Good morning and welcome back to my new vlog. तो जी दिन है बुधवार का और सुबह का वक्त है और यहाँ पर सुबह की शुरुआत हो रही है पूजा के साथ। घर के सारे काम ऑलमोस्ट हो चुके हैं तो मैं नहा धो के आ गई हूँ सुबह की पूजा करने के लिए। पूजा करती हूँ ना, एक कमेंट ज़रूर आता है कि दी जब भी आप पूजा करते हो ना तो आरती जो है वो खड़े होके किया करो। तो आज मुझे भी जो है याद आ गया पूजा करते वक्त, तो मैंने जो है देखिए आरती खड़े होके की है, बाकी की पूजा जो है मैंने बैठ के की है।
एवरीवन, तो जी आज आपको बताने वाली हूँ कि अभी गर्मियों में ना मैं कौन सा सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ अपने स्किन में। तो सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि सनस्क्रीन बहुत ज़रूरी होता है गर्मियों में लगाना, क्योंकि सनस्क्रीन क्या करता है, एक तो जो सूरज की हानिकारक यूवी किरणें होती है उससे आपकी स्किन की सुरक्षा करता है, उसके साथ ही साथ जो एजिंग की समस्या आती है ना आपको, उसको भी दूर करता है। लेकिन एक सही सनस्क्रीन का चुनाव करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। भाई मुझे तो मेरा फेवरेट सनस्क्रीन जो है वो मिल चुका है। ये मैं बताती हूँ आपको कि मेरा फेवरेट सनस्क्रीन कौन सा है और मैं कौन सा सनस्क्रीन यूज़ करती हूँ अपने स्किन को इतना ग्लोइंग और चमकदार बनाने के लिए। और साथ ही एक ऐसा सनस्क्रीन है मेरे पास जो कि मेरे स्किन पे ना बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं लगता है और मेरे स्किन पे बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। तो
यूज़ कर रही हूँ विटामिन सी का ये डेली ग्लो सनस्क्रीन जिसमें है एस पी एफ फिफ्टी और P A plus plus plus. Vitamin C daily glow sunscreen बहुत हल्का है और कोई भी सफ़ेद दाग जो है आपकी स्किन पर नहीं छोड़ता है। स्क्रीन है ना सूरज की जो हानिकारक किरणें होती है उससे आपको बचाता है और साथ ही रोज़ वाली चमक जो है आपके स्किन पर लेकर आता है, कोई भी सफ़ेद दाग नहीं छोड़ता है। धूप से तो सुरक्षा देता ही है, साथ में जो है आपकी स्किन को भी चमकदार बनाता है और सूरज की हानिकारक यूवी किरणों से भी बचाता है। हल्दी के गुणों से युक्त यह धूप के संपर्क में आने से जो आपकी स्किन डैमेज हो जाती है उसको तो ठीक करता ही है, साथ में आपकी स्किन की जो नेचुरल चमक होती है ना उसको भी दोबारा लौटाता है। ये बहुत हल्का है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है और आपकी स्किन में तुरंत एब्जॉर्ब हो जाता है। सारे प्रोडक्ट केमिकल फ्री हैं और बिल्कुल नेचुरल हैं। अगर आप स्क्रीन पर दिया मेरा कोड यूज़ करते हैं तो आपको मिलेगा 20% का ऑफ Mamaearth डॉट इन पर। Mamaearth के सारे प्रोडक्ट अवेलेबल है Mamaearth की website, app, Amazon, Nykaa, Flipkart और Purplle पर भी। जब आप इनसे कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो ये आपके ऑर्डर को ट्री से लिंक कर देते हैं और उस ट्री की एग्जैक्ट लोकेशन और पिक्चर आपके साथ शेयर करते हैं। ये प्लास्टिक पॉजिटिव और इंडियन ब्रांड है। इन्होंने अपना एक ऑफिशियल ऐप भी लॉन्च किया है जहां से आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट पा सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि Mamaearth के जो प्रोडक्ट हैं वो ऑनलाइन तो अवेलेबल है ही, लेकिन अभी वो ऑफलाइन भी अवेलेबल हैं। तो जब भी आप अपने नियर बाय स्टोर से जो है Mamaearth का प्रोडक्ट खरीदते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा।
आप भी ये वाला सनस्क्रीन परचेस करना चाहते हैं तो लिंक मैंने दे दिया है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पर जाके इस सनस्क्रीन को परचेस कर सकते हैं।
कर लेते हैं नाश्ते की तैयारी और नाश्ते में ज़्यादा कुछ नहीं मैं बनाऊंगी, सिर्फ दही के साथ जो है हम लोग पराठे खाने वाले हैं। हुआ ये था कि सुबह ना मैं सब्ज़ी बना रही थी तो मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला कि सब्ज़ी वगैरह रहने दे क्योंकि आज भंडारा है, नवमी के दिन ना हमारी सोसाइटी में भंडारा था। तो उनको लगा कि नाश्ता मतलब जब तक नाश्ते का टाइम होता है तब तक जो है भंडारा शुरू हो जाएगा, बट ऐसा हुआ नहीं। जो भंडारा था ना वो लंच के टाइम पे शुरू हुआ क्योंकि नवमी के दिन हवन वगैरह होना था तो पूजा थोड़ी सी जो है लंबी होती है, तो उतनी देर जो है वेट नहीं कर सकते थे क्योंकि हो ही जाता है, फिर सुबह नाश्ते का टाइम हो गया था तो सब्ज़ी बनी नहीं थी, तो फिर सोचा चलो एक एक दो दो पराठे हम लोग दही के ही साथ खा लेंगे, उस उसके बाद फिर लंच नहीं बनाना होगा तो लंच के टाइम तक जो है भंडारा स्टार्ट हो ही जाएगा। पर देखिए गर्मा गर्म पराठे बनाने कर दिए हैं शुरू। बच्चे और बच्चों के पापा बैठ गए थे टेबल पे, तो बस गर्मा गर्म उनको पराठे सर्व किए। उसके बाद आ चुकी हूँ बालकनी में कपड़े सुखाने के लिए।
और ये चमत्कार क्या हो रहा है आज?
मैं पानी की बोतल
वेदांश पानी की बॉटल्स भर रहा है, लेकिन ये चमत्कार ऐसे ही नहीं हुआ, इस चमत्कार के पीछे भी कुछ है। क्या है वेदांश बताएगा?
मम्मी
लालच।
मैंने बोला था मम्मी से कि मम्मी आप मेरे को जो काम बोलोगी मैं करूँगा, पर मेरे को दस रुपये देना चिप्स की, क्योंकि ना दीदी के पास से तीस रुपये और मेरे को ची, ची, वो कह रही थी कि हमें दस रुपये चाहिए चिप्स के लिए और ताकि चालीस रुपये हो जाए तो दोनों के लिए चिप्स आ गए है ना।
हाँ। हम्म। तो आज वेदांश को चिप्स चाहिए, तो चिप्स के लिए उसने सारी पानी की बॉटल्स भर दिया यहाँ पर।
हाँ। फिर फिर मम्मी ने बोला चल छोड़ तेरे को चिप्स ही दिला दूंगा, बस काम कर मेरा।
हाँ।
तो मैंने अभी अपना ड्रॉर साफ कर लिया, अपना रूम साफ कर दिया, पानी की बोतल भर रहा हूँ।
वेदांश पानी की बोतल भरेगा, उसके बाद मुझे करना है किचन क्लीन। आज नवमी का दिन था तो हमारी सोसाइटी में भंडारा था, तो लंच वंच तो बनानी है। हमने भंडारे की जो पूरी सब्जी हलवा वो खाया। और सच बताऊं घर पे कितना मर्जी खाना बना लो, लेकिन एक जो भंडारे वाला खाने का टेस्ट होता है ना वो अलग होता है। पता है ऐसा भी हो जाता है कि जैसे अष्टमी के दिन भंडारा और मैंने घर पे खाना बनाया हुआ भी हो ना, तभी एक प्लेट जो मैं प्रसाद की ज़रूर मंगवाती हूँ घर पे कि नहीं यार उसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल अलग होता है। तो बस लंच वगैरह हमारा हो चुका है, अभी मुझे थोड़ी सी किचन है ना ये क्लीन करनी है, तो चलिए मैं अपने धीरे धीरे से काम निपटा लेती हूँ। का अंदर बैठ के देख रही है श्री कृष्णा और ये हीरो शुरू हो गया लैपटॉप।
मैं पढ़ के देखो,
सावधानी हटी और दुर्घटना घटी।
मैंने पढ़ा भी था देखो आज सुबह पढ़ के काम कर,
तो आज सुबह पढ़ा था, अब नहीं पढ़ेगा ये बिल्कुल, सुबह पढ़ लिया आज शाम को।
तो अब शाम को पढ़ूंगा।
तो चलिए मैं भी अपने काम निपटा लेती हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ।
पर हो चुका है शाम का वक्त और चाय का टाइम हो गया था, तो मैंने वंशिका को बोला था कि वंशु हमारे लिए चाय बना दे, तो वो वंशिका रेडी हो गई। तो मूड की बात होती है, जब कभी मूड अच्छा रहता है तो एक बार में मान जाती है, जब कभी मूड थोड़ा सा ख़राब होता है तो फिर तीन से चार बार बोल के और रिक्वेस्ट करनी पड़ती है तब मानती है। अच्छा, अदरक देखा तो ख़त्म हो गई थी, तो उसको ना अंदाज़ा नहीं आ रहा था कि इलायची पाउडर जो है वो कितना डालना है, तो मैं जो है इलायची पाउडर डाल के चली गई। बाकी का मैं उसको बोल के गई थी कि चाय जो है हमारे लिए अंदर ही ले आना,
तो वंशिका के पापा भी अंदर ही बैठे हुए थे, वो अपना जो है ऑफिस का काम कर रहे थे। तो मैं भी जो है उन्हीं के ही साथ जाके बैठ जाती हूँ मैं। हालाँकि जिस टाइम पे वो अपना ऑफिस का काम करते हैं, जिस टाइम पे वो कॉल लेते हैं ना, उस टाइम पे वो बात नहीं करते हैं। लेकिन वही है कि मुझे आदत है तो मैं उन्हीं के ही सामने जाके बैठ जाती हूँ। फिर चाहे हम लोग बात करें चाहे ना करें, फिर चाहे हम लोग अपने अपने मतलब फ़ोन वोन पे बिज़ी हों। तो यहाँ पर देखिए अभी जो है दोनों बच्चों का हो गया है पढ़ाई का टाइम और मैंने यहाँ पर वेदांश को थोड़ा सा मना रही थी। आज मैंने उसको दोपहर में बहुत डांट लगाई थी तो वो मुझसे ना नाराज़ था, तो बस यहाँ पर थोड़ा सा मनाया। अच्छा, जितनी जल्दी नाराज़ होता है ना उतनी जल्दी मान भी जाता है। बहुत मैं उसे मनाने जाऊँगी तो बड़ा खुश भी हो जाएगा, फिर वो सारी चीज़ें भूल जाता है कि आज जो है मेरी डांट भी पड़ी थी। बच्चे जो है अपना स्कूल का काम कर रहे थे, तब तक मैं यहाँ पर जो है बर्तन धो लूँगी। तो ये शाम के ही बर्तन थे, जो चाय के थोड़े बहुत बर्तन थे और थोड़े बहुत निकल ही जाते हैं ना, इधर उधर देखो तो बर्तन निकल ही आते हैं। तो बस वो जो है मैं जल्दी से धो दूँगी। आज जो है दोपहर में जो मेरी हाउस हेल्पर है वो आई थी बर्तनों के लिए, लेकिन उस टाइम पे बर्तन थे ही नहीं, तो फिर मैंने उन्हें वापस भेज दिया, क्योंकि एक दो जो है बर्तन थे, ग्लास कटोरी, मैंने सोचा ये तो मैं खुद ही धो लूँगी, मैं क्या ही बोलूँ। तो जल्दी से यहाँ पर बर्तन वगैरह धोने के बाद फिर होगी डिनर की तैयारी। और काफ़ी दिनों से वेदांश की डिमांड थी कि मम्मा मुझे सोया चाप खानी है, उसे सोया चाप बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा। तो फिर आज का प्लान यही था कि जो सब्ज़ी है ना वो बाहर से आने वाली है, तो मुझे सिर्फ जो है रात को रोटियां बनानी थी। सब्ज़ी जो है हम लोगों ने बाहर से मंगवा ली थी, सोया चाप की सब्ज़ी थी, और डिनर जो है हमने उसी के साथ ही किया था। तो बस यहाँ पर बर्तन धोए, उसके बाद याद आया कि फ्रिज में मक्खन रखा है। मैंने दो दिन पहले जो है ना मलाई का मक्खन बनाया था, तो वो मुझे ना एकदम से ही याद आता है, जैसे फ्रिज ओपन किया उस टाइम पे, तो बस जल्दी से रख दिया है यहाँ पर उसका घी बनाने के लिए। और अब मैं आप लोगों से मिल रही हूँ सीधा नेक्स्ट डे मॉर्निंग, मतलब कि ये जो वीडियो है आज सुबह का ही है। और यहाँ पर चल रही है बच्चों के टिफ़िन की तैयारी। और आज जो है टिफ़िन के लिए मैं बनाने वाली हूँ बैंगन का भरता और साथ में बनाऊँगी मैं पराठे। तो मैंने यहाँ पर दो प्याज जो है वो कट कर लिए हैं, मस्टर्ड ऑयल में जो है राई का तड़का लगाया है, थोड़ा सा हींग ऐड की है और अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं प्याज। बैंगन जो है मैंने रात को ही भून के रख लिया था ताकि सुबह का थोड़ा सा मेरा काम जो है ना वो ईजी हो जाए। तो जब तक प्याज जो है ब्राउन हो रहे हैं तब तक यहाँ पर जो है कट कर लेते हैं टमाटर। तो तीन टमाटर जो है मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आज मैंने हरी मिर्ची इसमें नहीं डाली है, सच बताऊँ तो मेरे माइंड से ही निकल गया, वरना एक आधी मिर्ची मैं डाल ही देती हूँ। टमाटर ऐड करने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं ड्राई मसाले, वही नमक, मिर्च, धनिया पाउडर और हल्दी। उसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया है बैंगन। तो अच्छे से मैश्ड किए हुए बैंगन थे, लेकिन अभी टमाटर बहुत अच्छे से गले नहीं थे, तो ये अपने आप जो है गल जाएंगे अभी थोड़ी बहुत देर में जब मैं इसको ढक के पकाऊंगी। इसी बीच मैंने इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर दी है और अब इसको जो है ढक के पकने देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे।
दो तीन मिनट बाद टमाटर भी बहुत अच्छे से गल जाएँगे और जो बैंगन है ना, वो भी अच्छे से और ज़्यादा जो है ना उसमें मैश्ड हो जाएगा। और जब तक उधर भरता बन रहा है, तब तक मैं यहाँ पर आटा गूंद रही हूँ। तो मैंने जो है आटे में थोड़ा सा नमक ऐड किया था और थोड़ी सी जो है अजवाइन भी ऐड कर दी है। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि अजवाइन वाले आटे की रोटियाँ भी बहुत टेस्टी लगती हैं। तो अब जैसे ही मुझे याद आता है ना, चाहे फिर रात का टाइम हो, चाहे सुबह का टाइम हो तो मैं थोड़ा सा अजवाइन जो है ना ऐड कर ही देती हूँ आटे में। और अब यहाँ पर मैं बनाऊँगी बच्चों के लिए गर्मा गर्म पराठे और बस जल्दी से पराठे बना के फिर मैं उनका टिफ़िन पैक करूँगी। मुझे जल्दी होती है ना, मैं राउंड राउंड शेप में मतलब रोटी की शेप में और ऑयल लगा देती हूँ। तो ज़रूर कमेंट आते हैं कि ये कैसा पराठा बनाते हो आप, इसे पराठा नहीं बोलते हैं। <laughs> तो वही हमारे यहाँ तो पराठा ही बोलते हैं। तेल लग गया जिस चीज़ में वो पराठा हो गया मतलब अगर आप सूखी रोटी में भी तेल लगा देंगे ना तो उसको भी हम लोग पराठा ही बोलते हैं। बट आज मैंने जो है ना यहाँ पर देखिए ट्रायंगल शेप के जो पराठे हैं ना, वो बच्चों के लिए बनाए थे और बच्चे जो है दोनों अपना रेडी हो रहे थे। तो यहाँ पर दोनों रेडी हो चुके हैं। वेदांश थोड़ा सा धीरे धीरे काम कर रहा था और आज इनको छोड़ने भी मुझे ही जाना था क्योंकि वंशिका के पापा को ऑफिस जाना था। सोचा कि चलिए आधा घंटे की नींद इनको और पूरी करने देते हैं, नहीं जगाती हूँ। तो बस यहाँ पर जो है बच्चों को रेडी करने के बाद अब मैं इनको जो है छोड़ने के लिए जाऊँगी और इसी के साथ जो है इस वाले वीडियो का भी एंड करूँगी। तो वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।